ओम सर्वमंगलम इति शुभम। Shree Siddhi चैनल आपका स्वागत करता है। आज का विषय है शरद पूर्णिमा व्रत कथा। आश्विन मास की पूर्णिमा को शरद पूर्णिमा कहते हैं। समुद्र मंथन से अमृत घट की प्राप्ति इसी दिन हुई थी। शरद पूर्णिमा को ही चंद्रदेव प्रजापति दक्ष के क्षय होने वाले साप से मुक्ति पाकर सोम के रूप में पुनः मंथन से प्रकट हुए थे। यही कारण है कि शरद पूर्णिमा की रात्रि चंद्रमा की सोलह कलाओं से अमृतमयी किरणें विसरित होती हैं। ये अमृतमयी किरणें जिस पर भी पड़ती हैं उसे अमृतमयी जीवन शक्ति प्राप्त होती है। इसलिए शरद पूर्णिमा की रात्रि चंद्रमा की किरणों के नीचे खीर बनाकर रख दी जाती है और उसके बाद उस खीर को प्रसाद के रूप में ग्रहण किया जाता है। वर्ष की बारह पूर्णिमाओं में से शरद पूर्णिमा का विशेष महत्व बताया गया है। इसके पीछे कलयुग के प्रारंभ में घटित एक घटना की महत्वपूर्ण भूमिका है। कलयुग के प्रारंभ में गुर्जर नगर में एक साहूकार रहता था। उसके दो पुत्रियां थीं। बड़ी पुत्री सिया बड़े ही धार्मिक विचारों की थी, परंतु छोटी पुत्री सरला का ध्यान सजने संवरने में रहता था। एक दिन दोनों बहनें नदी स्नान करने गईं। पास ही स्थित शिव मंदिर में बहुत सी स्त्रियां पूर्णिमा व्रत का पूजन कर रही थीं। दोनों बहनों ने उनसे पूछा कि हे बहनों, ये तुम सब किसका व्रत कर रही हो? इसके करने से क्या होता है? तब उनमें से एक स्त्री ने कहा, हे पुत्री, हम लोग यहाँ शरद पूर्णिमा का व्रत कर रहे हैं। इसको करने से स्त्री को सुख, सौभाग्य एवं दीर्घायु संतान की प्राप्ति होती है। सिया ने पूछा कि हे बहन, इस व्रत को करने की विधि क्या है? तब उस स्त्री ने बताया कि हे बेटी, सर्वप्रथम प्रातः स्नान आदि से निवृत्त होकर जल में थोड़ा गुड़ एवं शहद मिलाकर सूर्य को अर्घ्य प्रदान करें। महादेव जी के मस्तक में चंद्र स्थापित कर उन्हें जल में दुग्ध एवं शर्करा मिलाकर अभिषेक करें। महादेव जी को सप्तधान्य का अक्षत प्रदान करें। शरद पूर्णिमा के दिन सायं संध्या के पश्चात कांसे की थाल में जल भरकर उसमें चंद्रदेव का दर्शन कर उनका जल में दुग्ध शर्करा डालकर जलाभिषेक करें। चंद्रदेव का सफेद पुष्पों से पूजन कर कर्पूर की आरती करें। खीर का नैवेद्य अर्पित कर उस खीर को कम से कम तीन घंटे या पूरी रात्रि चांदनी में रखें और स्वयं भी प्रसाद ग्रहण करें। पूर्णिमा व्रत के दिन चांदी के पात्र में जल एवं सफेद कपड़े में साबुत चावल रखें। उन्हीं चावलों में से कुछ चावल हाथ में लेकर व्रत कथा सुने एवं चंद्रदेव की स्तुति करें या उनके नामों का स्मरण करें। अक्षत छोड़कर अन्य चावलों का दक्षिणा के साथ दान करें और चंद्रदेव से अपने सौभाग्य के लिए प्रार्थना करें। दोनों बहनों ने स्त्री के मुख से शरद पूर्णिमा के महात्म को जानकर मन ही मन व्रत करने का संकल्प कर वापस लौट आईं। सिया नियमित रूप से इस व्रत को विधि विधान से करती रही, परंतु सरला कभी व्रत करती और कभी भूल जाती। समय बीतता रहा, दोनों बहनों का विवाह हो गया। दोनों अपने अपने ससुराल चली गईं। विवाह के बाद सिया ने चार पुत्रों को जन्म दिया, परंतु सरला के विवाह के आठ वर्ष व्यतीत हो गए और उसके कोई संतान नहीं हुई। वह दुखी रहने लगी। सिया ने उसे समझाया कि वह शरद पूर्णिमा का व्रत विधि विधान से करके चंद्रदेव से संतान के लिए प्रार्थना करे। सरला ने वैसा ही किया। तब उसने एक शिशु को जन्म दिया, परंतु वह मृत था। सरला बहुत दुखी हुई। उसने शिव मंदिर के पुजारी से पूछा तो पुजारी ने बताया कि पूर्व में व्रत भंग के दोष से ऐसा हुआ है।
इसलिए यदि कोई अपने तीन वर्ष के शरद पूर्णिमा का पुण्य फल का दान संकल्प करे तो वह पुत्र जीवित हो सकता है। तब सरला ने अपनी बड़ी बहन सिया को बुलवाया और उससे प्रार्थना की कि वह अपने तीन शरद पूर्णिमा के व्रत का पुण्य फल दान कर उसके शिशु पर कृपा करे। सिया ने वैसा ही किया। सिया के पुण्य फल का दान संकल्प करते ही सरला का मृत शिशु जी उठा। तब सरला ने सिया का आभार व्यक्त किया और फिर दोनों बहनों ने चंद्रदेव का धन्यवाद कर शरद पूर्णिमा का व्रत किया। अब सरला भी इस व्रत को नियम पूर्वक करती रही और उसने भी दो पुत्र एवं एक पुत्री को जन्म दिया। इस प्रकार इस पुण्य फल के प्रभाव से दोनों बहनों ने सुख और सौभाग्य की प्राप्ति की। जय श्री राम।